आयोध्या के नववववववववववंद्र में रामलला विराजमान हो गए हैं और आज सद्यों का जो सपना है, वो पूरा हो गया, ये देखिये किस तरीके से यहां पर जो भजन है, वो गाये जा रहे हैं, पिछले कैई सालों से यह महИला है, यहां पर राम नाम का जो मेरी जोपड़ के बाग आज खोले जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे मेरी जोपड़ के बाग आज खोले जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे राम आएंगे राम आएंगे तो अग ना सजाओंगे दीप जला के दीवादी मैं मनाओंगी जन्मों के बाद बाद बोले जाएंगे राम आएंगे मेरे जन्मों के बाद बाद बोले जाएंगे राम आएंगे जड़ जोपड़ के बाद बोले जाएंगे राम आएंगे जेंजे राम आएंगे तो बड़ना बिशाओंगी जीन्मों के बाद बाद बसाओंगी जीन्मी मीट़ बाद बजन सुनाओंगी मेरे जोपड़ के बाद आज को ले जाएंगे राम आएंगे मेरी जोपड़ी के वाग आज खुल जाए के राम आएंगे मैं तो रूची रूची बोगे लगाऊंगी माकन मीचरी का बोगे दिलाऊंगी माकन मीचरी का बोगे लगाऊंगी मेरी प्यारी भी दोगे में तो रूची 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 के वाग आज खुल जाएंगे ये भजन मैंने आपको सुनवा दिया अब इन महिलाऊसों में बात कर लेता हूँ अमाजी आपसे जाना चाहूँगा कित्रे टाइम से राम नाम का भजन कर रहे हैं राम प्रभुराम का दर्बार है सीता मैया है हनुमान जी है दर्बार के नीचे बैठे हैं कित्रे सालों से यहाँ पर भजन कर रहे हैं मेना 35-36 साल से मंदिर आ रही हूं डेली और यहां पर सब जो हमारी ससंग मंडली है वो इतनी अच्छा है राम के रंग में रंगी रहती है आज के शब्द जानना चाहूं राम लाला विराजमान हो गया है आज राम लाला विराजमान उसके खुछी का ठीकान नहीं है मैं फूली नहीं समाती और पूरा भारत तर्शी फूला नहीं समा रहा है और जो मंदिर भगवान का बना योगी मोधी ने बनवाया है और जो कार्से वक्ते उन्हें जो सपूत हमारे देश के जुनने वलिदान दिया मंदिर के उपर उन सपूतों को मंदिर बना के उसे शर्दानजली अरपित करी गई है और सनातन धर्म का जंडा स्वर्यू पर फेराया गया है जैर स्यराम राम मंदिर बनने में बहुत खुशी हुई है इतनी खुशी हुई है कि बता नहीं सकते सारी सचंग मंदिर में राम में में रंग रही है रंग क्या रही है पुरा मंदिर की पुरा देश राम में हो रहा है मजी आपके भी भाव जानना चाहूंगा मैं भी क्या करता मंदिर में खुब आती हूं और क्या करती हूं अपने राम लला का नाम लेती हूं जंथा रो पूरब आप वी एक बात कह रहे थि कि जैसा سर्ग में पूंच गए विल्कुल ऐसे लगता है जैसे हम सुरग में पहुंच गए हो और हम तो राम के पास पहुंच गए ऐसा लगता है हमारे तो मन यह करता है कि अभी समय पहुंच जाए राम लाला के दर्शन करने के लिए लेकिन मौदी जी ने मना कर दिया आप यह जो भगवान राम का मंदिर बीजा इतनी सजावत इतनी खूशी वह कर दिया तरह के लिए अब बहुत-बहुत धन्यवाद जिन्हों ने अमारे राम विराज्मान किया है चैने भुनक्राइर Γस्टर्मा ओस तर्प लिए पीछे एक बहूर उन से भी बात कर लेता हूं और उन से भी जानने कर लेता हो क्या लग रहा है आगा मजी prima कोइसे पीछ दरबुगार नहीं हमरोन सना चाओंुगा कम से इंतजार खरदा वहां वहां हन जैकारे है वो यहाँ पर बुन जाए मान है और पूरा माहौल किस तरीके से भक्ति में नगर आ रहा है देखें महिला है किस तरीके से यहाँ पर जुमती नाचती गाती आपको नजर आ जाएंगी ये वो उत्सा है ये वो लास है जिसका पिछले कई सालों से जो बेसबरी से इंतजार था वो आज इंतजार खत्म हो गया जब ये लमा आया जैसे ही राम लिला आयोध्या में विराजमान हुए तो उसके बाद आप देखे जैश्री राम के जैकारे किस तरीके से यहाँ पर ग हमारे अयत्या में विराजमान हो गए हैं और बहुत खुशी हिलास का मतलब उलास का टाइम है और पूरे भारत को बढ़ाईये बहुत-बढ़ाई है आप सभी को भी बहुत बहुत बढ़ाई जैश तो देखे ये उत्सा वाकई देखने माला है और खाली मेरट के हरिद्वारी महादेव मंदिर में ही नहीं बलकि पूरे देश में इसी तरीके से हर्श उल्लास के साथ जो माहौल है वो दिखाई दे रहा है और ये श्री राम की जो गूंज है वो आकाश तक जा रही है सनुच शर्मा एबीपी लाइव मेरा एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी